फ्रेंड्स, आज का जो टॉपिक है वो है डीप गले में शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम्स। अब ये प्रॉब्लम तो है, इसका सॉल्यूशन हम दुनिया भर के तरीकों से निकाल सकते हैं, लेकिन कभी-कभी समस्याएं क्या आती है, जैसे आप डीप गले के ब्लाउज बनाते हैं ना तो आपको इस तरह की पतली शोल्डर पट्टियां नहीं चाहिए होती हैं, है ना। दूसरी बात, आप डीप गले के जब ब्लाउज बनाते हैं तो आपको इस तरह के जो डोरियां हैं उनका सहारा लेना पड़ता है, आपको ये डोरी भी नहीं चाहिए, ठीक है। और आपको इस तरह से इतने डीप गले के ब्लाउज भी चाहिए और आप चाहते हैं कि शोल्डर भी ना गिरे। तो आज मैं आपको टोटल पांच टिप्स देने वाला हूं। ये जो टिप्स हैं आपके बहुत ज्यादा काम आएंगे, इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं।
पांच टिप्स रहेंगे जिसमें से चार कटिंग के हैं और एक सिलाई का है। तो पहले चारों कटिंग के टिप्स को हम लोग समझ लेते हैं, उसके बाद जो सिलाई का टिप्स है उसको लास्ट में समझेंगे, ठीक है। अभी ना आप बॉडी पर शोल्डर रहते हैं, मान लो कि शोल्डर कितना आ रहा है चौदह इंच का, तो उसका हाफ करके आप डायरेक्ट निशान लगा लेना, सात इंच होता है, सात का निशान लगा लिया। उसके बाद जैसे आपको पीछे का गला डीप बनाना होता है तो मैंने क्या बोल रखा है कि आप डेढ़ इंच माइनस करोगे। तो सबसे पहली टिप तो यही है कि आप डेढ़ इंच की जगह सीधा सीधा दो इंच माइनस कर दोगे, है ना। आपको ज्यादा बड़े बड़े गले बनाने होते हैं, ग्यारह इंच, बारह इंच, साढ़े दस इंच भी है, तो दो इंच माइनस कर दो, ठीक है। डेढ़ की जगह दो माइनस कर दो, ये टिप नंबर वन। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, हम लोग क्या करते हैं, नॉर्मली गला लेते हैं सवा दो या ढाई इंच का, तो गला इधर से नापते हैं, मान लो सवा दो ले रहे हो तो ये सवा दो, अगर मान लो कोई लोग ढाई भी लेते हैं तो आप ढाई भी ले सकते हैं इस तरह से। उसके बाद आप क्या करते हैं, गले का शेप देते हैं, ठीक है। गले का शेप जैसे मान लो आपको ग्यारह इंच डीप गला चाहिए तो ये इस तरह से ग्यारह इंच का पहले निशान लगाओ और उसके बाद जो भी आपको गले का शेप देना है वो शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पर सीधा हम निशान लगाएंगे और नीचे का फैलाव हम आमतौर पर तीन, सवा तीन, साढ़े तीन जितना भी रखते हैं उतना रखें और उसके बाद इसको मिला करके आप क्या करोगे, सीधा सीधा एक गले का शेप दोगे, चाहे वो गोल गला हो, चाहे मटका गला हो, चाहे पान गला हो। ज़्यादातर मटका गला और पान गला में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है और गोल गले में, पान गले में तो कमी आती है, गोल गला और मटके गले में ज़्यादा आती है। तो यहाँ पर हम सिंपल ये एक शेप देते हैं गोल गले का, और क्योंकि ये चीज़ें समझाने के लिए हैं तो ज़्यादा मैं यहाँ पर डिटेल नहीं जाऊँगा। और हम बात करेंगे टिप नंबर दो की। टिप नंबर दो क्या है? टिप नंबर दो जो है वो है आपका गले की चौड़ाई, इसको आपको कम करना है ऊपर की तरफ से। जो हम सवा दो या ढाई इंच लेते हैं ना, अगर आपको लगातार शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो आपको ये दो इंच कर लेना है, सवा दो या ढाई पे ना जाके दो इंच कर लें डीप गलों में, ग्यारह इंच बारह इंच के जब आप गले बना रहे दो इंच कर लें, ठीक है। इससे आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी शोल्डर गिरने की समस्या से। इससे क्या होगा, जो आपने शोल्डर को उधर माइनस किया आधा इंच, वो आप थोड़ा सा इधर भी माइनस कर देंगे तो जो आपकी शोल्डर पट्टी एकदम कम आ रही थी वो भी कवर हो जाएगी। समझ रहे हो? शोल्डर पट्टी अगर आप डायरेक्ट शोल्डर को माइनस कर देंगे तो शोल्डर पट्टी आपकी कम हो जाएगी, लेकिन आपने इधर से गले को भी माइनस कर दिया तो आपकी शोल्डर पट्टी जो है वो कवर हो जाएगी। और थोड़ी सी चौड़ी शोल्डर पट्टी रहने के बाद भी आपका शोल्डर नहीं गिरेगा, क्योंकि गले को फैलने का मौका नहीं मिलेगा। अब यहाँ पर एक मजेदार बात बताता हूँ, टिप नंबर थ्री वो क्या है। बहुत से लोग ये सोचते हैं कि ऊपर अगर हम गले की चौड़ाई को कम रख दें तो हमारा शोल्डर नहीं गिरेगा, लेकिन my dear ऐसा होता नहीं है। तो टिप नंबर तीन क्या है, जैसे यहां पर देखें गले का जो नीचे का फैलाव है, यह अभी हमने कितना रखा, तीन इंच रखा है, सवा तीन, कभी साढ़े तीन भी रख देते हैं। तो अगर आपको कंटिन्यूसली शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम्स हैं, तो आप क्या करोगे, खासकर स्पेसिफिक उन कस्टमर्स के में जिनमें शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम है, नीचे गले के फैलाव को आप ज्यादा मत दो, इसको आप ढाई इंच, ज्यादा से ज्यादा पौने तीन इंच इतना रखें, उससे ज्यादा आप ना जाएं। तो एक नया हम ड्राफ्ट तैयार करते हैं, उसमें कैसा बनेगा उसको समझाता हूं। देखो, क्योंकि ये कचड़ पचड़ हो जाएगा ज़्यादा में। तो टिप नंबर दो में मैंने क्या बताया कि सबसे पहले तो जैसे आपने शोल्डर लिया, शोल्डर आपने सात इंच लिया, फिर डायरेक्ट दो इंच माइनस कर दिए। चौदह बॉडी पर था, हमने सात इंच लिया और दो इंच डायरेक्ट माइनस कर दिए। उसके बाद हम क्या किए, दो इंच का गला लिए, ठीक है। दो इंच का गला लेने के बाद हमने गले की गहराई ली जो कि ग्यारह इंच की थी, तो ये ग्यारह इंच गले की गहराई हो गई। उसके बाद यहाँ पर हमने क्या किया, गले का जो फैलाव है उसको हमने रखा मात्र ढाई इंच या पौने तीन इंच, ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा नहीं रखें, क्योंकि बहुत लोगों को शौक होता है कि गला थोड़ा सा फैल के आए और नीचे आप फैलाते हो ना तो गला बहुत ही सुंदर दिखता है, लेकिन वो सुंदर दिखने के चक्कर में फिर शोल्डर फॉलिंग या शोल्डर गिरने की समस्याएं आती हैं। अब यहाँ पर आप गले का शेप दे देंगे। अब देखो, जो चीज़ें आज इस वीडियो में बता रहा हूँ वो अलग हैं, लेकिन जो बेसिक मैंने फॉर्मूलाज बता रखे हैं वो आपको फॉलो करना है। जैसे मैंने कहा है कि डीप गलों में आप हमेशा गले की तरफ हल्का सा शोल्डर को डाउन करें, तो ये चीज़ आपको हमेशा फॉलो करना है, ये ध्यान रखना है ना। ये वो पहले की बातें, इसलिए आज मैं इसको रिपीट नहीं कर रहा हूं, तो आप कंफ्यूज ना हो। अब ये चीज़ तो आपको समझ में आ गया, टिप वन, टिप टू और टिप थ्री। टिप नंबर फोर की तरफ चलते हैं। उसमें आपको करना क्या है, इसी पेपर पे समझना। जैसे हम ये शोल्डर और आर्म होल की बात करते हैं, तो यहाँ पर आर्म होल के लिए हम क्या करेंगे, जैसे हमने शोल्डर यहाँ पर कितना ले लिया है, पाँच इंच है तैयार, तो यहाँ पर भी पाँच इंच का नीचे निशान लगाते हैं। फिर स्केल लेकर के इस निशान को हम आगे बढ़ाते हैं और यहीं पर हम क्या मेजर करते हैं, आर्म होल का सीधा निशान। तो ये चेस्ट के हिसाब से मैंने बता रखा है, मान लो छत्तीस है तो आप साढ़े पाँच पर ये निशान लगाते हैं, अड़तीस है तो पौने छः, चालीस है तो छः, इस तरह से मैंने एक चार्ट भी दे रखा है। बाकी इसके लिए आर्म होल के लिए मैंने स्पेशल वीडियोस भी दे रखी है, ऐसा नहीं है कि इतना है चेस्ट तो इतने पे ही लगाना है, आप आंख मूंद के चार्ट का यूज करो, ऐसा नहीं है। आर्म होल थोड़ा सा डाउन करके आर्म होल का शेप दे देंगे। ये एक अलग विषय है, इसलिए हम ज़्यादा इस पर चर्चा नहीं करेंगे। आप इसको ड्रॉ कर सकते हैं फटाफट। आर्म होल का निशान बना दें और ये कंप्लीटली ड्रॉ करने के बाद एक चौथे नंबर का टिप्स मैं जो आप लोगों को दे रहा हूं, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना। क्यों इंपॉर्टेंट इसको मैं बोल रहा हूं, ये पीछे का पल्ला है, हमने खाली पीछे पल्ले का आर्म होल ड्रॉ किया। पीछे पल्ले में आर्म होल डाउन करने की आवश्यकता नहीं होती, केवल डाउन से पौने दो इंच का जो निशान लेते हैं उसके लिए आपको डाउन का नीचे मार्क करने का बस आवश्यकता होता है, पूरा पूरा आपको लाइन डाउन करने की आवश्यकता नहीं है। तो टिप नंबर फोर क्या है, यह है आपका साइड से चेस्ट एरिया को छांटना, चेस्ट से लेके कमर तक का ये जो पोर्शन है, इससे फायदा क्या होता है, इससे फायदा होता है आपको ब्लाउज जो फैल रहे होते हैं वो बिल्कुल नहीं फैलते, है ना। बॉडी पर जाने के बाद ब्लाउज किस तरह से फैलता है, बहुत ज्यादा फैलता है। तो अगर आप इसको छांट देंगे तो आपको ये समस्या नहीं होगी। ये देखो, इस तरह से कम कर देना।
ठीक है, तो ये पूरा कंप्लीट हम यहाँ से काट के निकालते हैं। अब ये तो आप काट लेंगे, वो बहुत बेसिक प्रोसेस है, तो हम इसको छोड़ते हैं। हमने टिप में क्या समझा कि हमने कितना कपड़ा काट के बाहर निकाला, उस चीज को देखते हैं। यहाँ पर अभी पेपर है तो हमने कितना पेपर यहाँ से काट के बाहर निकाला, इतना। अब बस इतना ही अगर आप चेस्ट में पीछे पल्ले से बाहर कर देते हैं, है ना, इसको और बीच से काट देते हैं ताकि वो ऊपर का जो एक्स्ट्रा पीस है वो आपको दिक्कत ना करे, वो वाले पेपर का ये इस तरह से, है ना। तो ये इतना जो पेपर है ये हमने काट के यहाँ से निकाल दिया। तो इससे हमको फायदा क्या होगा, जो बॉडी पे ब्लाउज जाके फैल रहा था वो इसको रोक देगा। अब चलते हैं हम अपने लास्ट टिप और पांचवें नंबर टिप की तरफ, वो है सिलाई से रिलेटेड। लास्ट टिप है जो आज मैं बता रहा हूं। इसमें आपको करना क्या है, जब भी आप पाइपिंग्स लगाते हैं ब्लाउज पर तो शोल्डर से 2 से 3 इंच पहले आप पाइपिंग को खींच करके लगाएं, चाहे आप डोरी पाइपिंग लगा रहे हैं चाहे आप गोल पाइपिंग लगा रहे हैं, उससे फर्क नहीं पड़ता। आप थोड़ा सा यहाँ पर खींच के लगाएं, इससे क्या होगा, शोल्डर पे आपकी पकड़ मजबूत आएगी। अगर आप यहाँ पर खींचेंगे पाइपिंग को थोड़ा सा तो उससे ना शोल्डर पे आपको पकड़ बना के रखेगा, ठीक है, और बाहर जाने नहीं देगा। तो ये लास्ट टिप है आज के इस वीडियो में। इसके अलावा और भी बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि आस्तीन की फिटिंग हो गई है ना, अगर आस्तीन की फिटिंग सही तरीके से नहीं होती फिर भी शोल्डर गिरने की प्रॉब्लम्स आती हैं, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, एक ही वीडियो में बताऊंगा तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे, तो वो बाकी चीज़ें हम बाद में देखेंगे।
आई होप फ्रेंड्स आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा, पांचों टिप्स जो है पसंद आए होंगे। सबसे फेवरेट टिप आपको कौन सा लगा ये कमेंट करके जरूर बताना, और इस वीडियो का पार्ट 2 भी आएगा अगर आप लोग इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा पसंद करेंगे तो। बस वीडियो को लाइक शेयर एंड चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।